नविश्कार सीरियूस भरत में आप सभी का स्वागत है पवित्र बास की शुरुवात होते ही बंबं के जये घूश के साथ आपको सड़क पर चलते हुए कावड ये नजर आ जाएंगे जो भगवाल शिव की भगती में लीन सभी कस्टों को भूल अपनी धुन में चले जाते हैं पर उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने कावड यात्रा को लेकर विशेश सहूलियत देने के लिए पूरी तरीके से संकल्पित हैं कावड यात्रा की तयारी और सरकारी विवस्थाओं को लेकर हमारे सयूगी गौरों शिर्वास्तों ने उत्तर प्रदेश सरकार के नगर विकास और उर्जा मंत्री एकी शर्मा से खास बाक्चेत के पवित्र स्वावण मास्ट में मैं सभी श्यू भक्तों का, सभी इस रधालूं का को मैं कामने सम्मान करता हूं, नमन करता हूं मिष्यश पूप से कावड यात्वा निकालने वाले, कामने रधालूं का को मैं नमन करता हूं स्वावण मास्ट में शामान में जो हमारे मंदिर होते हैं उनमें ज्यादा भीड होती है, ज्यादा लोगों का आवगमन होता है सुबह से ले करके देव रात तक देव साम तक लोग आते जाते रहते हैं उसके मद्दे निजर नगर विकास विभाग ने अपने सभी नगरी निकायों को सुचना है हम लोग ने दिया है कि आप उनके मंदिरों के आसपास की सफाई के विशेश ध्यान रखे मंदिवों में आने वाले लोगों को लाइट की पुरी विवस्ता हो, पानी की पुरी विवस्ता हो, आवा गवन में उनको कोई दिक्कत न हो, इसके लिए पुरा ध्यान रखा जाए उसी के साथ बहुत से स्वधालू, लाखों स्वधालू जो है, वो एक जगह से दूसरी जगह कामड यात्रा लेकर के निकलते हैं, बंगा का जल लेकर के निकलते हैं, पुरुत नदियों का जल लेकर के निकलते हैं, उनके लिए भी सुधाएं करने के लिए हमनों ने विसेज सुचनाएं दिया है जैसे नगर विकास विभाग में हमने कहा है कि अगर वो किसी नगर से पास हो रहे हो तो उनके मार्ग में जो रास्ता है उनका उसमें कहीं गड़ा नहीं होना चाहिए गड़ा मुक्ती होनी चाहिए उनके मार्ग में कहीं गटर का, सीवर का, मैन होल खुला नहीं रहना चाहिए जिसकी वएसे कोई एक्सिडेंट हो जाए, नाले खुले नहीं रहने चाहिए जिसकी वएसे कोई उसमें भीरवार में गिर जाए, यह तमाव सुचना हैं हमने नगरी निकायों को दिया है उससे भी आगे बढ़ते हुए, जो सरकारी तंत्र को जो ब्योस्थाएं करनी हैं, उससे भी आगे बढ़ते हुए हमने नगरी निकायों को यह भी कहा है, कि अपने समाज की पुरानी परंपरा रही है कि कोई जब तीरस यात्रा पे जाता है, कोई लंबी यात्रा पे जाता है, तो सभी लोग उसका सम्मान करते हैं आगे बढ़ करके, तो नागरिक संगटनों को आगे करके, ब्यापारी संगटनों को आगे करके, सभी लोगों को आगे करके, काउड यात्रियों का सम्मान किया ज जाए उनके लिए छोटी मोटी जो अन्य सुविधाएं हम कर सकते हैं वो खाने पिने की की जाए ये भी एक माहूल बनाता है और एक उनका स्विभक्तों का उलास उत्सा बढ़ाने का एक कारे होता वो भी करने के लिए हमने कहा है साथ ही नगर विकास और बीली भाग दोनों क बीली आ जाती है उनकी चलते एक्सिडेंट हो जाते हैं कई बार स्टीट लाइट के जो जंक्सन बॉक्सेज होते हैं वो खुले रहा जाते हैं उनकी चलते लोगों का असपर्स हो जाता है कई बार जो टांसफार्मर रखे होते हैं उनके इर्द गिर्द खुला एरिया होता है लोग भीड़ भाड में उनके असपर्स में आ जाते हैं वहां भी बैरिकेडिंग करने का हम ने हमने सुचना है दिया तो इस परकार बहुत ही विस्तुवित सुचना है हमने बिली विभाग और नगर विकास विभाग की संजुक्त मीटिंग करके हमने दिया है उसी परकार बिजली विभाग का काम सहरी छित्र के अलावा भी आता है हमने कहा है कि ये सारी बातें नगरी छित्र के साथ-साथ गरामीड चित्रों में ध्यान रखनी ही है लेकिन एक और बात का विसे ध्यान रखना है कई बार बिली के जो तार होते हैं वो नीचे लटके होते हैं कई बार बरसात के चलते आनी आने के चलते पानी आने के चलते कई बार आने के चलते कई बार खंबे लटक जाते हैं जुक जाते हैं जिनके चलते बिली का तार बहुत नीचे हो जाता है उनके चलते भी क लिवाग को बहुत व्यापक सुचना ही दिया है हमने ये भी कहा है कि चोवीज घंटे कंट्रोल विव चलाया जाए कहीं कोई अमर्जनसी आ जाए या कहीं कोई लाइन को कट करना पड़े कहीं किसी की सावधानी रखने की बात को पहुचाना पड़े इसके तमाम इंदियामात के लिए 24 घंटे लाइट का और नगर विकासिवाग का कंट्रोल रखा जाए हमने ये भी बात कहीं है कि जहां भी भै हो और एक्सिडेंट होने की संभावना हो वहां लोगों को सचेत करने का साउधान करने के लिए बोर्ड लगाए जाए कि यहां इस तरह इतना इतना कौसन दिया जाए कि जिससे की कामडियातियों के ध्यान में बात रहें अगर हम बोर्ड लगा देते हैं तो बहुत सारी समस्याएं अपने आप निवार उनको बचा जा सकता है तो यते तमाम बाते हम लोंने कहा है जिनका आमल होना सुरू हो गया है और्जा और नगर विकास को लेकर लगातार अप सक्रिटा दिकाते हैं और बडलाओ करते रहते हैं आने बहले समय में और्जा वियस्था NBA बहतर करने के लिए क्या है यहाँ पर निती लाने बाले नगर विकास विवाग में हम लोग रोज आज भी हम बैठे थे उसके लिए हमने अधिकारियों से चर्चा किया है नगर विकास विवाग इस बात पर काम कर रहा है कि हमें अपने नगरों को आधुनिक नगर बनाने हैं नए भारत के नगाने, विक्सित भारत के नगाने, आपने देखा होगा कि इस बार के बजट में, मानने प्रशानमंत्री जी ने, नगरी छेत्र को एक प्रमुख छेत्र मान करके, उन नव चिनित आर्थिक छेत्रों में से एक छित्र माना है और इसी लिए स्वभाइक बात है कि जब भारत सरकार का इतना फोकस है तो हमारा भी फोकस है जिसके चलते हम नगरों में अच्छी अच्छे वेंडिंग जोन बना सके हमारी सडकें अच्छी हो बिजली की विवस्ता अच्छी हो हमारा कोड़े का अच्छा हो हमारे जो नगरी छेत्वे हैं उन में ट्रांजिट ओवियंटेड डिवलप्मेंट हो जो मेट्रो वेल जा रही है उसके इर्द गिर्द अच्छा विकास हो इन तमाम बातों को ले कि आधुनिक्ता लाने का हम निरंतर प्यास कर रहे हैं हमारे सहर गंदगी से मुक्त हों संचारी रोगों से मुक्त हों जल भराओ की जो समस्याएं आती हैं उनसे मुक्त हों यह तमाम बाते हम लोग रोज कुछ नगुछ नया करते हुए उन्हें एक अगले पायदान पर ले आने का हम लोग प्यास कर रहे हैं उसी प्रकार बिली भाग की मैं अगर बात करूं तो आपको याद होगा कि भारती जंता पार्टी के पहले की सरकारों में बिली जो है पंदर पंदर दिन बाद देखने को मिलती थी हमारे सरकार आने के बाद उसमें काफी सुधार हुआ है काफी अच्छा काम हुआ है लेकिन उसमें भी जो इंफ्रास्ट्रक्चर की कमिया थी जो इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा पुराना हो गया था उसमें हम लोग दो काम कर रहे हैं या तो उसका सही अन्रिक्षन होना चाहिए सही सही मेंटेनेंस होना चाहिए उसमें हमने भार दिय है और उसके चलते काफी जो हमारे ट्रांसफार्मर जलने में या तार तूटने में जो घटना है थी उसमें काफी कमी आई है दूसरा काम की नई आधार भूस संगर्चना न्या इंफरेशन तक्टे खड़ा करने का भी लगबक बाइस तेईस हजार करोर रुपए का काम आरड चलना है एक बात और हो रही है जो बहुत ही एतिहासिक है वो ये कि अब इस राज्ज में ऐसा कोई मजरा ऐसा कोई गांव ऐसी कोई लोकेशन नहीं होगी जो बिजली से विहीन होगी हमने ऐसे बीस हजार मजरों को अभी चिन्हित किया था जिन में लगवग एक हजार के कर लोड उपय के खर्श से एक-एक मजरे को चुन-चुन करके हम लोग जहां भी बीली नहीं पहुंच पाई थी उनका बीली करन करने का काम हमने सुरू कर दिया उसके टेंडर हो चुके हैं तो इस पकार बीली के छित्र में भी उत्तर प्रदेश को हमेशा हमेशा के लिए इस प्रंपरागत एक समस्या से बीली की समस्या से नकालने का हम प्यास कर रहे हैं आप पिछले दिनों देखा होगा कि पूरे देष में वरतमान में भी हम पूरे देश में उतर प्रदेश सबसे जदा बीली देने वाला राज्य बना हैं तीसे जार मेगावाट, उन्तीस जार और तीस जार मेगावाट की रेंज में हमारा इस समय का लोड चला है बरसात होने के बावजूद भी. जब गर्मी थी तो हम लगबग एकतीसे जार मेगावाट को हमारी पीक डिवरंड टच कर गई थी. जब गर्मी मिलियन यूनिट की बात करें तो छह सो मिलियन यूनिट से भी ज़्यादा हमारा लोड चला है. तो इस प्रकार हम पुरे देश में सबसे ज़्यादा बिजली देने वाले राज्य बने हैं. इतिहास में कभी भी इतनी बिजली उत्रपरदेश में नहीं दी गई थी और पूरे देश में किसी भी राज्य के द्वारा इतनी बिजली कभी न दी गई थी और नहीं दी जा रही हैं. उतनी विजली हम उत्फरादे में दे रहे हैं और इसके लिए हम अपनी इंफ्रास्ट्रिक्चर को और मजबूत बनाने के लिए दिन प्रद्दिन लगे हुए हैं प्रधानमंत्री जब से प्रधानमंत्री बने हैं तब से नमीन उर्जा और सौर उर्जा विशेज करके सौर उर्जा पे उन्होंने बहुत बल दिया है क्लाइमेट चेंज उनका बड़ा प्रिय विशे रहा है जिसके निवारन के लिए उन्होंने सौर उर्जा पे काफी बल दिया है भारत आज दुनिया में सौर उर्जा उत्पादन करने वाले अगरनी देशों में आकर के खड़ा हुआ है उत्तर प्रदेश में चुकि सौर रे प्रियास कर सकते हैं वो प्रियास अब हमने करना सौरू किया है लगबग दस हजार करोड की सौर उर्जा की बड़ी परियोजना है इस समय पाइप लाइन में हैं जिसमें ज्यादा तर मुंदेल खंड में हैं कुछ और अन्य जगों पे भी हैं साथ ही मानी प्रदान मंत्री जी का एक प्रिय विशय है कि हर घर पे सौर्य उजा उत्पादम किया जाए सौर्य मित्रा और सौर्य हर घर सौर्य वाली जो योजना है जिससे की सामान नागरिक को सामान परिवार को बिजली जो है फ्री हो जाए इस तरह का मानी प्रदान मंत्री जी की भावना है उसके त में अपना रिश्टेशन कराया है कई लोगों कई हजार लोगों को आलेडी वो इंस्टालेशन हो चुका है और हम उस दिसा में भी बहुत तेजी से आगे बढ़ना है उत्तर प्रदेश में इस बार का मानसून थोड़ा अनियमित रहा है कहीं बार तो कहीं कहीं कम बरसात के च सिजन है दान की बपाई में दिक्कत ना आवे उनकी भावनाओं को समझते हुए उनकी मांग को समझते हुए हमने जो वर्तमान में किसी फीडरों पर दस घंटे बीजली देने का जो हमारी व्योस्था थी उसमें बढ़ोतरी करते हुए अब हम दस घंटे की जगह बारा घं किसानों को इससे संतोस होगा और उनकी धान की वपाई में बहुत अच्छी विद्धी होगी तो यह थी हमां सारुता पर सरकार की और नगरविकास मंत्री किसरमें नों ने बताया है कि कामरे आत्रा के तहट यहां पर तमाम तरह की सहलुत दी गई है और साथी सार रहनों न फिलार इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही देख्श दुरिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहें सी न्यूस भारत हर खबर आपके साथ आपके हाथ